देश आज तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। इस अवसर पर Rajasthan के मुख्यमंत्री Ashok gehlot ने देशवासियों को शुभकामनाएं दी। साथ ही मुख्यमंत्री गहलोत ने Congress छोड़कर जाने वालों को इशारों ही इशारों में नसीहत भी दे डाली। rpn singh के भाजपा का दामन थामने और गुलाम नबी आजाद के अपने सोशल मीडिया हैंडल ट्विटर से Congress हटा लेने के बाद ये कहा जा रहा है कि गुलाम नबी आजाद भी Congress से नाराज हैं। इस पर मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा कि Congress समुद्र है, किसी के पार्टी छोड़कर जाने से Congress को कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्होंने कहा कि पहले भी पार्टी छोड़कर जाने वालों ने वापसी की है, जो जाए उनका भी स्वागत और जो आए उनका भी स्वागत। आप भी सुनिए कि आखिर मुख्यमंत्री गहलोत ने गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं देते हुए क्या कुछ कहा।
ये Congress इतना बड़ा संगठन है, Congress एक आंदोलन की तरह देश के अंदर है। आज एक सौ पैंतीस साल का इतिहास अगर है, लंबा इतिहास है, तो आप सोच सकते हो कि इसके अंदर ये समुद्र की तरह है, समुद्र की तरह है। इसमें पहले भी कई लोग गए बड़े बड़े और उनको वापस आना पड़ा पार्टी के अंदर। ये इतिहास गवाह है। मैं नाम तो क्या लूँ लोगों के, परंतु आप जानते हो, देश जानता है, बड़े बड़े नेता पार्टी छोड़ के गए, वापिस आए। ये पार्टी का एक ऑरा है देश के अंदर, घर घर के अंदर है। आज भी एकमात्र पार्टी के सत्ता में हम नहीं है, एकमात्र पार्टी Congress पार्टी जो पूरे देश के हर गांव में बसेगी, हर घर में बसेगी, मिलेगी आपको। बाकी पार्टियां सत्ता में तो है, उनको कोई पूछता ही नहीं, नॉर्थ ईस्ट में नहीं पूछता है बीजेपी को, दक्षिण राज्यों में नहीं पूछता इन लोगों को कोई भी। आज Congress चाहे सरकार में है या सरकार के बाहर है, हर घर में घुसी हुई है। कोई छोड़ के जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, जाए उसका स्वागत है, आए उसका स्वागत है। राहुल गांधी ने जो बात कही थी, नहीं भाई जाना हो तो जाओ, बाकी तो कम से कम लोग काम करें। आप चले जाओगे, जो आप पार्टी में रह के भी रह कर के भी आप अगर पार्टी की बुराई करोगे, आपके मन और मस्तिष्क के अंदर पार्टी की बात नहीं रहेगी, उससे ज़्यादा नुकसान है पार्टी को। इससे अच्छा आप जाइए बाहर। तो राहुल गांधी ने भी बात कही थी, मैं समझता हूँ कि ज़्यादा इन बातों को चर्चा चर्चा नहीं करनी चाहिए। मीडिया चर्चा करता रहता है, इंटरव्यू ये आधा उनको बिगाड़ देता है। हम तो कहते हैं जाने वाला भी स्वागत है, आने वाला का भी स्वागत है।
अभी जो वर्तमान में हालात हैं उसमें आप क्या समझते हैं कि देश किस तरह से इन हालातों से बाहर निकले और इसमें क्या आपके कार्यकर्ताओं की भी भूमिका और साथ में जनता क्या किस तरह से बदलाव लाती है?
आज भी पूरा देश उद्वेलित है इनकी हरकतों से।
चाहे वो केंद्र में हो चाहे बीजेपी की सरकार राज्य में हो, आज सब जगह सरकारें जो है फेल हो रही है। जनता उद्वेलित है, इनके कारनामों को समझ रही है। असहमति व्यक्त करने वाले जेल जा रहे हैं, वो राष्ट्र विरोधी हो गए, जबकि लोकतंत्र में तो असहमति और आलोचना भी उसका भी स्वागत करना चाहिए। इसलिए आज देश पूरा समझ रहा है, धीरे धीरे उनका ऑरा खत्म हो रहा है और जनता इनको सबक सिखाएगी। टाइम आने पर आप देखेंगे बस। अब ये तो चर्चाएं चलती रहेगी। आप देखते हो कि आप खुद समझ सकते हो कि इनकी क्या तो अप्रोच है, क्या इनकी सोच है, वो सबके सामने आ रही है। देश में महंगाई बहुत भयंकर है, बेरोजगारी है, विस्फोटक रूप में बेरोजगारी है। आज नौजवान दुखी है पूरा देश का, उस पर चिंता नहीं हो रही इन लोगों को, इनको चिंता नहीं हो रही है। किसान बैठे रहे डेढ़ साल तक, सवा साल तक, उसकी चिंता इनको नहीं है। तो लोग समझ गए जो वादे किए थे चौदह के अंदर सरकार में आने के पहले, वो वादे को याद कोई करता ही नहीं इनको। उन बातों को वापस पब्लिक के सामने ले आके आ जाओ तो इनको कुछ, हमें कुछ कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जनता तो समझती है। धन्यवाद।
भूमि वाला रोक रहा क्या मना था?
गवर्नर साहब वाला जो आप कह रहे हो ना, ये गवर्नर साहब के राजभवन से जो आपने ये जो बात उठी है, देखिए पांच एकड़ तक का कुर्की नहीं हो, इसलिए हमने सिविल प्रोसीजर कोड में हमने संशोधन किया असेंबली के अंदर और उनको गवर्नर साहब को भेजा हुआ है। वो गवर्नर साहब आगे भेजेंगे, केंद्र में भेजेंगे। हमारा मकसद उसके बारे में है। वो जब अगर केंद्र सरकार मान लेगी, संविधान संशोधन हो जाएगा, उसके बाद में किसानों की पांच एकड़ तक की जमीन कुड़क नहीं हो सकती है, ये हमारी भावना है। अब जो कोई विधायक का नाम जो है जिसके लिए कहा गया है, वो टेक्निकली वो नाम नहीं होगा, अलग बात है, पर कानून तो पास वही ना असेंबली के अंदर, ये तो रिकॉर्ड के अंदर है। राजभवन नहीं जानते इस बात को, तो राजभवन ने कह दिया भाई कि नहीं, इस नाम का कानून हमारे पास नहीं आया, तो नहीं आया उनके पास में। वो सी वी सी का कानून जो संशोधन हुआ है वो उनके पास गया हुआ है, वो पेंडिंग है। ये बात हमने कहा। हम चाहेंगे कि किसी किसान की जमीन कुर्की क्यों हो, और पांच एकड़ तक कम से कम गरीब किसान है, अगर वो कोई कारण से डिफॉल्ट हो गया तब भी जमीन कुड़क नहीं होनी चाहिए, हमारी मंशा है। उस मंशा के अंतर्गत असेंबली में हमने कानून पास करवाया। आज भी हम उस पर कायम है, कल भी कायम रहेंगे हम लोग। और जो इस प्रकार से जो अभी कुर्की आई है कई जिलों के अंदर, वो भी इसलिए आई जो राष्ट्रीयकृत बैंकें हैं जो केंद्र के अंदर में आती है, जो ग्रामीण विकास बैंकें हैं वो भी केंद्र के अंदर में आती है इनडायरेक्ट रूप में, उनके जो कर्जे हैं चुका नहीं पा रहे थे और कानून कहता है इसलिए वो कुर्की निकल गई उनकी। इसमें राज्य सरकार का कोई दोष नहीं है। और विपक्ष को पूछो, कानून आपकी सरकार का, बैंकें आपकी है, केंद्र सरकार की है बैंकें, उसकी कुर्कियां निकल रही है, आरोप सरकार पर लग रहे हैं, Rajasthan के ऊपर लग रहे हैं। हमने कर्जे माफ किए, ये उसमें गलतफहमी पैदा कर रहे हैं। अरे इनके जमाने के कर्जे भी हमने माफ किए हैं, इन्होंने पचास हजार तक कर्जा माफ किया, हमने अनलिमिटेड कर दिया। जिस किसान का कर्जा माफ पचास हजार किया, हमने उसका एक लाख, दो लाख, ढाई लाख जितना भी था वो सब माफ कर दिया। फिर भी जनता को गुमराह कर रहे हैं। हमने कहा था कर्जे माफ करेंगे, हमारी बैंकों के कर्जे माफ होंगे, जो सरकारी केंद्र सरकार की बैंकें हैं उसके माफ हम कैसे कर सकते हैं? आज केंद्र की बैंकें हैं, उनके लिए प्रधानमंत्री को रिक्वेस्ट कर रहे हैं, वित्त मंत्री भारत सरकार को रिक्वेस्ट कर रहे हैं, भाई आप आगे आओ। अगर इंडस्ट्रीज का कर्जा करोड़ अरबों का माफ हो सकता है उनका एन पी ए के नाम पर, तो किसान का एन पी ए क्यों नहीं हो सकता? जिनके तो पांच लाख का, दस लाख का, दो लाख का कर्जे होते हैं, मामूली कर्जे होते हैं। हम बार बार कह रहे हैं भाई आप भी आगे आओ, उसमें हमने कहा है हम उसमें भी अपना हिस्सा देंगे, उनमें अपना हिस्सा देंगे, पर सेटलमेंट करके आप किसान को मुक्त करो, ये हमारी मांग है। यू पी ए गवर्नमेंट ने बहुत हजार करोड़ के कर्जे माफ किए थे, तो मोदी जी गवर्नमेंट क्यों नहीं कर सकती है? और गुमराह करें, पूरे प्रदेशवासियों को गुमराह कर रहे हैं। इनकी पोल सब असत्य बोलेंगे जितना ये लोग, जितने नेता बी जे पी के स्थानीय Rajasthan के नेता, ये सब एक्सपोज होते जा रहे हैं Rajasthan के अंदर, इसलिए बार बार चुनाव हारते हैं लोग।
आज गणतंत्र दिवस है, इसको लेकर।
गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं प्रदेशवासियों को। प्रतिवर्ष ये दिन हमारे लिए एक नया उत्साह, नई उमंग लेके आता है। इतिहास बनाया Congress ने, महात्मा गांधी के सानिध्य में जिस प्रकार से पंडित नेहरू ने, सरदार पटेल ने, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने, अम्बेडकर साहब ने जो संविधान बनाया, आज पिछहत्तर वर्ष हो गए, अमृत महोत्सव तो मना रहे हैं, पर जो संविधान निर्माण हुआ, मुल्क आज़ाद हुआ, त्याग बलिदान कुर्बानी हुई, उसके कारण संभव हुआ। और पिछहत्तर साल का सफर तय करते करते आज हम कहाँ के कहाँ पहुँच गए हैं। फिर भी हमारे कुछ देश के नेता उसको नकार रहे हैं। इससे बड़ी बात क्या, इससे बुरी बात क्या हो सकती है? अनफॉर्चुनेट है देश के लिए कि देश और दुनिया जानती है हिंदुस्तान आज़ादी के वक्त क्या था, हम कहाँ पहुंच गए। ये गणतंत्र दिवस वो बातें हमें याद दिलाता है, संकल्प लेने का वक्त देता है कि आने वाले वक्त में हम लोग और मजबूत करें संविधान को। आज संविधान हो चाहे लोकतंत्र हो, उसके लिए ऐसा माहौल बन गया है कि पता नहीं क्या होगा आने वाले वक्त में। तमाम एजेंसियों पे दबाव है देश के अंदर, चाहे जुडिशरी हो चाहे अन्य एजेंसियों। अशांति का माहौल है, अविश्वास का माहौल है, तनाव का माहौल है। हम बार बार कहते हैं कि प्रेम, मोहब्बत, भाईचारा, सद्भाव होना चाहिए आपस में देशवासियों में, सभी धर्म सभी जाति लोगों में, जिससे हम लोग और मजबूत हो सके। इतने मुबारक मौके पर मैं फिर कहना चाहूँगा, तमाम युवा पीढ़ी को, तमाम युवा पीढ़ी को जो हमारा इतिहास है उनका अध्ययन करना चाहिए। हमारे उन नेताओं ने जिन्होंने त्याग बलिदान किए, ज्ञात व अज्ञात, उन सबको याद करते हुए अपने फ्यूचर को बनाने के लिए, क्योंकि कल का भविष्य, देश का भविष्य उन पर निर्भर करेगा। युवा पीढ़ी में अच्छे संस्कार, संस्कृति, परंपराएं कायम हो, उस संविधान को सामने रख करके संकल्प लेके आगे बढ़े, ये मेरी शुभकामनाएं उनके प्रति भी है।